नमस्कार दोस्तों अगर आप बिहार फायर मेन का वेकेंसी भरे हैं और चाहते हैं आप कि ओनलाइन मॉडल सेट लगा हैं तो आप सही चेनल पर आए हैं अगर आप मॉडल सेट लगाना चाहते हैं तो हमारे वीडियो पूरा देखिए और इस बुक को आप लोग को 15 दिन में खतम कर दूँगा तो आप लोग हमारे साथ बने रहें और हमें सपोर्ट कीजिए तो चलिए आज के फर्स्ट कोशन पर उससे पहले अगर इस बुक को आप बना लेते हैं तो आपको 20 नंबर कम सकम 20 नंबर इस बुक से रहने वाला है दोस्तों अगर आप इस बुक का पीड बजार नियम किसके दोड़ा प्रालम किया गया तो इसका अंसर हो जाएगा अलावदिन खिल जी दोड़ा अलावदिन खिल जी दोड़ा बजार नियम प्रालम किया गया नेक्स्ट कोशन है भारत में संसद्या बैठक का पाला घंटा डैस के लिए निधारित होता है तो पा इसका अंसरो जाएगा एनिवेसेंट ने 196 में सोशासन यानी हम रूल अंदोल अंदोलन शुरुवात किया था पर्थम पानिपत युद में बावर ने किसको हराय था तो इसका अंसरो जाएगा बावर ने इबराहिम लोदी को हराये था यह हुआ था पंद्रो सो चब्वीश इसापुर्व में इस इस वीम हुआ था नेक्स्ट कॉसन है इन्हें से कौन सा मिलान सही है तो इस कांशल जारी एनी पोर्टीन जो होता है वो अमीनोमल से होता है कारबो हाइडरे जो होता है वो गुलकों से समंधित है जबकि वासा जो होता है वो गिल्सरोल से समंधित है उस अंत्रिक स्यात्री का नाम क्या है जो नील आर्मस्टोंग की साथ चंदर तल पर उत्रा था तो इसका आंसर हो जाएगा एडविन एलरीन गलोब पर करक रेखा भारत के कितने राजों से होकर गुजरती है तो इसका आंसर हो जाएगा करक रेखा जो है वो भारत से आठ राजों से होकर गुजरती है नेक्स्ट कोशन है ओलंपिक खेलों में भारत वरा वकी का पहला 1925 बड़ जिता गया था इसका जो जीता गया था 1928 में जीता गया था इसका आंसर जो हो जाएगा 1928 हो जाएगा नेक्स्ट कोशन है जब इस्ट इंडिया कंपनी के श्थफण हुई उस समय भारत का शाषक था तो उस समय जो था भारत का शाषक वो अकबड था next question है मगद का कौन सा सासक भूद का समकालीं था तो इसका अंसर जहएगा BIMBY사 Shark, BIMBY- roup सिथित तरल जेविक पदारत को जिव्दर्व का नाम किसा न दिया तो इसका अंसरो जहएगा CJA-E पुरकिंजे ने दिया था नेक्स्ट कॉशन है एसिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो एसिया की सबसे लंबी नदी यांग टी सी कियांग है जबकि भारत का सबसे लंबी नदी गंगा है और विश्व का सबसे लंबी नदी नील नदी है बिश्व में किस देश का लिखी सभधान सबसे विश्दित है तो सबसे लिखी सभधान जो है भारत का विश्दित है किन दो तीथियों को लग भग दीन और रात बराबर होता है तो इसका आंसर जगा B. 28 March, 38 सितंबर को दिन और रात बराबर होता है जिस पर कोई लांचन ना लगा हो तो इसका आंसर हो जाएगा निस्च क्लंक C हो जाएगा नेश्ट क्वेशन है तो इसका आंसर हो जाएगा Perfection B हो जाएगा नेश्ट क्वेशन है ने मिलिखित किस वर्ष भारत में इस्ट इंडिया कंपणी का साशन समाप्त कर भारतय प्रसाशन का निरंत्रन सिधा बिट्टी स्ताज के अंत्रगट हस्तांत्रीत कर दिया गया तो इसका अंसरों जगा C. 800 अंठाब निसिवी में नेक्स्ट कोशन है सभा डूला लोग सभा को धन ढिटहेग क्टने समय में लोटा दिये जाते है नेक्स्ट कोशन है है इंतन स्वाल है सुर्धिआ दोस्त टोड्LES टा इंढ टायम लगता है क morality health को जन्भलाल सब्द निम्लिकितिम से किश्चर संबंदीत है तो जम्प बाल सब्द जो है वह ज Israelis स्मभंदीत थे इसका अशर दोबॉ तत पूरुष है नेक्स्ट कोशन है बीदवा पुर्ण विवा अधिनियम अठारिसो छप्पन किसी गबर्ण जर्नर की समय पास हुआ तो इसका आंसर हो जागा अठारिसो छपन में लोड के निंग था नेक्स्ट कोशन है इन में से कॉन्सा स्थयम सब्द होगा तो इसका आं आंसर हो जाएगा दानी हो जाएगा नेक्स्ट कोशन है भारत के दक्कन छेत्र में पाई जाने वाली परमुक मिट्टी कौन है तो इसका आंसर हो जाएगा भारत के दक्कन छेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी काली मिट्टी होती है यानि बी आंसर हो जाएगा स्वाष्चन भोष के अध्यक्षपद से त्यागपद देने के बाद अखिल भारते काउरेस का अध्यक्षपद को चुना गया तो इसका आंसर जगा B परतावी सितार मया चुना गया नेक्षट कोशन है रप्पा सभेता का कौन सा स्थल भारत में नहीं था तो इसका आंसर हो जगा D बाला कोट जो कि भारत में नहीं है नेक्ष्ट है चितोर का किरतियस्थम किसने बनवाया था तो इसका आंसर हो जगा रणा परताव यानि A हो जाएगा चितोर का किरतियस्थम रणा कुमभा हो जाएगा B हो जाएगा आंसर नेक्स्ट कॉशन है मुल्व समंधित कर यानि वैट को लाव करने किसी पारिस की सम्मिति ने की थी तो इसका आंसर जगा बी लश्मिक कांट जहां समिति ने की थी ही नेक्स्ट कॉशन है खानवा कser के बीप हुआ था जो अ की सांक के बीच हुआ था तो सूंध्ब वरतर essas यूज्ख से यूजो दो एक पंधरम है और पुजिट चुनना है तो इसका पुजिट हो जाएगा gli drug नेक्स्ट कॉइसन है और हरप निति किस गबर्णर जर्णरल ने अपनाय थी तो हरप निति जो दल होजी ने अपनाय थि नेक्स्ट है वह समनार्थी बिकल्प का चैन कीजिए इच्छा जो है इसका आंसो जगा लोचन हो जाएगा नेक्स्ट वोस्न है दीन में समुद्र की ओर से अस्थल की ओर आने वाली पवन को क्या कते हैं तो CBD हो जाएगा, next है, पहला ACI खिल कहां हुआ था, तो इसका अंसर जगा, भारत में हुआ था, 1951 में हुआ था, next है, कौन सा correct है, तो इसका अंसर जगा, A जो की correct है, next है, भारती राष्टगान को पूरी धुन को बजाने में कितना समय लगता है, तो इसका अंसर जगा, 22 लगता है, next question है, महाभीर को निन में से किस पर विशबास था, तो इसका अंसर जगा, महाभीर को करम पर विशबास था, next question है, सिवाजी को सजा देने के लिए औरंगजेव ने किसको बहजा था, तो इसका आंसर जगा ए सहिस्ता खान को भेजा था नेक्स्ट कोशन है दिये के मावरा का अर्थ निकालें मावरा है आखों में चर्वी च्छाना नहीं आखों में चर्वी च्छाना तो इसके लिए माभी चाता हूँ आखों में चर्वी च्छाना तो इसका आंसर जगा डी घामंड से चूर होना नेक्स्ट कोशन है महमद बिन तुगलक ने नई राधनी का नाम क्या रखा था तो इसका आंसर जगा देवगिरी रखा था जो की दिल्ली से देवगिरी किया था नेक्स्ट कोशन है तो इसका आंसर जगा बी नेक्स्ट कोशन है पकिस्तान के साथ 1965 में के युद के समय भाद का अस्पति कौन थे नेक्स्ट कोशन है सबसे बला नदी मोहना किस नदी का है तो इसका आंसर जगा बी गंकार नदी का मोहना सबसे बला नदी है नेक्स्ट है तलबंदी अस्थान से समंदित ब्यक्ति तो इसका आंसर जगा बी गुरु नानक गुरु नानक जो है तलबंदी नामक अस्थान से समंदित है नेक्स्ट कोशन है भारत के स्रवोस नियाले के समंद्ध में नेमलिखित में सुकौन सा कथन सही नहीं है तो इसका आंसर हो जाएगा यह राज के निति निश्था तत्व के सरक्षन के रूप में कारज करता है जबकि यह गलत है नेक्स्ट कोशन है जत्व में दिला जोकी छत्रीस के फेज र साझगं से समंद्ध घैर यह रहं समद्ध समंद्ध तो इसका ऋैस्था करें से नेक्स्ट कोशन है एक्ट के बिरो़ध में किया था ? next questionLix का कि एक एक और हम कॉशन है . इन मैं से कौणसा बिकलब जो कि तरही है ? गिरीश का चंदी विंचक्छत कौणसा होगा ? कि इन में से कौणसा शूध बरतर्निवाली बिकल्प सही है तो इससका आसरोज़गा आ है जो कि सुध है डेवल मस्तर कुण聯स का इसको Korea गुद्दय का नहीं है तो इससका आसरोज़गा U sırशकार डिरलक तरलों को अमलता को नियमण यह गुद्दे कार्ज नहीं है तैल दिप में बत्ती का तेल के कारण उपर उठता है किसी का किर्या के धिता है that के रात में ताड़े जिलिम लाते हैं क्योंकि तो सिसे का़ रया वायлем मंडल में वायक अबभधना नंक बदलता रहता है कुल सा कफन गलत है तो इसकांसर हो जाएगा, रक्ट अमलिया है, जब की रक्टचारिया हाथ, रक्त का प्याचमान साथ सorf Hadhata Harris साथ से कम अमलिया होता है और साथ रहने पर उदासीन हो जाता है नेक्स्ट कोशन है निमलकित में से कौन से सदिस रासी है तो इस कांसरो जगा वेग जिसमें वो लगे है वो सभी सदिस रासी होता है बल वेग विश्थापन ये सभी सदिस रासी है नेक्स्ट कोशन है निन्मिस्की सासक बंस की राज़ी की राज़धनी सुमिलेत नहीं है तो इसका आंसरों जगा चलुक की बंस की राज़धनी जो कि यह गलत है निन्मिस्की से किस भूरात सुब वेवस्था को टोडर्मल पर नाली कहा ज़ता है तो इसका आंसरों जगा जबती पर नाली को टोडर्मल पर नाली कहा ज़ता है साथ नुमर कोशन है निमल खित में से आईरन पर जंग लगने के लिए कौन से कारण है तो इसका आंसरों जाएगा डी यहींनि ऑक्सिडेशन ऑक्सिजन के साथ रसायनिक प्रतिकी लिए यह दोनों सही है समानता दर्व उचे तल से नीचे तल की और प्रभाइद होते हैं निमले कित में से कौन सा दर्व गलास में लखने पर उपर और चुट जाता है तो इसका आंसर हो जाएगा डर्व हिलियम डर्व हिलियम इसका आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन है असपर्स परति धोनी तभी सुनाई जा सकती है जब प्रावर्तक सतक की धोनी सेवसे नियूंतम दूरी पर हो तो 17 मीटर नियूंतम दूरी पर हो तभी हम किसी धोनी को सुन सकते हैं है की अर्थकोशन है है मेंडेल ने किया था नेक्स्ट कॉशन है है चैवा यूह किस मेंतम दोनी भी तकी खोज़गी थी और कात्व करतां करते हैं इस स्कॉशन करते अरिस निमलीकित इस क्लिका उप्रोडर में तो इस्का-जागा भी पोटेसियुम नायट्रेट का पृरियों गन फॉडर में किया जाता है। सूपरस्णिक बिमान किसको हानी पहुंचाता है। 222 में किसके विरोध में गांधी जी नए आमरान अंशन शुरू किया था तो इसका आंशरो जगा भी समपरदाई पंचात्त के वि्रोध में हे आमरान अंशन शुरू आत्या था जित सट्र, कि संत्तर कि अग्या है कि दो पिंडों के बिच गोद्भाकरशन का बाल उनके दरभान के गुनन फल के दैश होता है तो इस कंसर जगा मुझे दरभान के गुनन फल के समानपाती होता है एड्स फ्यलता है तो एड्स जो फ्यलता है साररीकी संपर्क से फ्यलता है जब एक पिंट की गती दुगुनी हो जाती है तो इसकी गती उर्जा हो जाती है तो इसका अंसर हो जागा गती जो उर्जा चोगुनी हो जाती है नेक्स्ट क्वोचन है 20 की गिरया बजन को जमीन से एक मीटर उपर की उठाई पर उठाइने में किया गया कार्य होता है तो इस्थिति उठाई बढ़ाव होता है म जिय होता है जो कि 20 है जो है एक मीटर जी और जो होता है दस मीटर होता है तो 20 गुने 10 ब्रावर 200 जूल हो जाएगा नेक्स्ट कोशन है पानी के खारापन की कारण किसका गुलनसील लबन है तो इसका अंसर हो जाएगा केल्सियम और मेगनेसियम के गुलनसील के कारण पानी खारापन होता है नेक्स्ट कोशन है कि नीन में से कौन सा रोग वाइरस से नहीं होता है तो टाइप आ जो है वह जीवानों से होता है नेक्स्ट क्रूशन है दिल कारीन कत्रिन्फशनम के पस्ट्ट मंस्पेशियो में होने वाली ठाकान किस कारण से अनुभब क्या जता है तो इसकाणसरो जगा गुलकोज के चुरुाẫn इसकाणसरो चैगा लेक्टिक एसिड का जमाब के कारन लेक्टिक एसिड के जमाब के कारन जोनि थेकान मौnसोच क्या देता है नेक्स्ट कोशन है नेक्स्ट कोशन है नीती यायो के उपार देख्षिक पद पर कौन होता है तो इसका अंसर जाएगा एक अधिकारी जो किबनेट मंत्री के पर होता है नेक्स्ट कोशन है किरेशन चिद्र अंत्रीक्ष में एक ऐसा प्रिंड है जो किसी विक्रियन को अपने में से हो निकलने नहीं देता इसका कारण क्या है तो इसका अंसर हो जाएगा सी अत्यूच्य घनत्व हो जाएगा नेक्स्ट है नेक्स्ट कोशन है दोस्तों यतने भी दोस्त इस वीडियो के देख रहे हैं सभी लोग एक एक सब्सक्राइब जरूर किजिएगा क्योंकि आप लोग के लिए इतना मेहनत करते हैं तो सब्सक्राइब तो बनता है दोस्तों यह चैनल आप लोगों का है आप लोग एक दोस् बनकर मुझे सपोर्ट कीजिए नेक्स्ट कोशन है शरीर के अमास्य एवं अन्यत अत्रंगों का अन्यवेंशन करने वाली तखने की एंडुएस्कोप वी किस घटना प्रधायत है तो इसका अंशन हो जाएगा यह पुर्ण अंत्रीक प्रावरतन प्रधायत है नेक्स्ट कोशन है निमलेखित में से किस के लिए किसी कत्व एक मात्र कारण नहीं है तो यह सी हो जाएगा सूती कपड़े पर पानी की बुंदों का फैलना इस पर किसी कत्व का कारण नहीं होता है नेक्स्ट कोशन है वार्षिक पुषकर मेला किस राज में आयोजित कहता है तो इसका आंसर हो जाएगा वार्षिक पुषकर मेला जो है वो अधार स्थान के अजिमेर में आयोजित कहता है नेक्स्ट कोशन है जैपूर दिल्ली मत्रा और उज्यर में जंतर मंत्र की नाम परवेद सलाग निर्मान किस ने किया तो इसका अंसरों जगा सवाई जैसी ने किया था रजा सवाई जैसी ने किया था नेक्स्ट है दिल्ली चलतनत का कौन साथ नहरों जलासियों जीलों और सिचाई सुबधाओं के निर्मान के लिए सुब विख्यात था तो इसका अंसरों जगा फिरोज तुलक विख्यात था नेक्स्ट खौशन है अलाउदिन खिल जी ने किस खर का सुरुवात कि थी तो इसका अंसरों जगा लद्दाक में सब सी कम बर्शा होती है नेक्स्ट कोशन है भारत किसका जो है अगरनी उत्पादक है भारत जो है मांस का अगरनी उत्पादक है नेक्स्ट कोशन है चीन में कोईला का सरवादिक उत्पादन निर्म से किस छित्र में होता है तो इसका आंसर जगा चीन में कला का उत्पादन जो है वो इसांसी में होता है, सबसे धिक नशी में होता है इसका इएक राए में, तो इसका कदनांग उछ होता है, गलनांग उछ होता है, बिलियन बिदुद के चालक होते हैं नेस्ट कोोईजन और इस सेट का लास्ट कोईशन है, लोकसभा के मुख वरकृता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी लोग सभा के अध्यक्ष होता है दोस्तों अगर आप लोग मैत भी चाते हैं तो कमेंट करके जरूर बताईए और यह टेस्ट कैसा लगा इस टेस्ट में आपको कितना नमर आ सकता है कमेंट करके जरूर बताईए और अच्छा वीडियो बनाने के लिए किस बुक का किजिएगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक बाई